आज का हमारा टॉपिक है what is exit poll या Exit poll क्या है, ठीक है। हम Exit poll और Opinion poll के बारे में डिटेल में देखेंगे, क्योंकि अभी बिहार और मध्य प्रदेश में इलेक्शंस हो रहे हुए हैं और उसका रिज़ल्ट अभी आने वाला है, तो एग्ज़िट पोल्स अभी दिखाए जा रहे हैं, ठीक है। तो हम इसको पूरी तरह से डिस्कस करेंगे कि ये होता क्या है, क्योंकि ये सभी एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मेंस में आप आंसर राइटिंग में इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम देखते हैं कि Exit poll क्या होता है। देखो, जैसे आप वोट देने गए, ठीक है, अब आप वोट दे करके बाहर निकलते हो तो वहीं बाहर में आपको न्यूज़ चैनल के लोग या फिर वो लोग जो Exit poll का डेटा कलेक्ट करते हैं वो लोग मिल जाएंगे, ठीक है। और वो क्या करते हैं, वो आपसे आकर पूछेंगे कि आपने किसको वोट दिया है। अब ये आपके ऊपर है कि आप सच बताते हो या झूठ, बट आपको एक आंसर देना होता है कि मैंने बीजेपी को वोट दिया या मैंने कांग्रेस को वोट दिया, मैंने आरजेडी को वोट दिया, कुछ भी आप ऐसे अपना आंसर बताओगे, ठीक है। तो इसी तरीके से वो लोग 2000 से 3000 लोगों से पूछते हैं, या इससे ज़्यादा भी हो सकता है, इतने लोगों से पूछते हैं। उसके बाद वो लोग क्या करते हैं, ये सब पूछने के बाद एक डेटा कलेक्ट करते हैं कि किन कितने लोगों ने किस पार्टी के बारे में कहा है कि हमने इस पार्टी को वोट दिया है। सारा डेटा इकट्ठा हो जाता है। उसके बाद इसका एनालिसिस किया जाता है, इसको जांच किया जाता है कि कितने लोग हैं, क्या है, ठीक है। उसके बाद यह अनुमान लगाया जाता है कि किसकी सरकार बनने वाली है। मतलब ये सिर्फ एक अनुमान होता है, ठीक है। जैसे मान लो करोड़ों लोग वोट देते हैं, उसके बाद आप उनमें से कुछ एक लोगों से पूछ लेते हो जा करके कि आपने किसको वोट दिया, तो वही जो डेटा होता है उसको कलेक्ट करके जब एनालिसिस किया जाता है तब निकाला जाता है कि हाँ इतने परसेंट लोगों ने इस पार्टी को वोट दिया होगा, ठीक है। अब वो सच बोल रहे हैं या झूठ ये उनको भी नहीं पता होता है न्यूज़ वालों को। तो फिर यही Exit poll न्यूज़ में दिखाया जाता है आपको। जिस दिन काउंटिंग होती है उससे पहले आपको देखने को मिल जाएगा न्यूज़ चैनल्स पे कि Exit poll दिखाया जाता है। तो यही होता है Exit poll कि आप वोट दे के बाहर निकल रहे हो, आपको कुछ एक डेटा कलेक्ट करने वाले या फिर न्यूज़ चैनल वाले मिल जाएंगे, वो आपसे पूछेंगे कि आपने किसको वोट दिया, आप उनको बताओगे, उस हिसाब से वो लोग अपना डेटा एनालिसिस करके फिर वो लोग न्यूज़ पर दिखाएंगे कि हाँ हो सकता है ये पार्टी जीते, हो सकता है ये पार्टी जीते, ठीक है। अब देखो Opinion poll क्या होता है। Opinion poll जो है वो वोटिंग से पहले किया जाता है। इसका क्या मतलब है, देखो जैसे वोटिंग होने वाली है कल, ठीक है, तो उससे कुछ दिन पहले या एक दिन पहले ही लोगों से जा जाकर क्या पूछा जाता है कि वो किसको वोट करेंगे, मतलब कि वो किस पार्टी को वोट करना चाहते हैं, वो किस पार्टी को सपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो इसी बेसिस पे वो लोग डेटा कलेक्ट करते हैं और उस डेटा को एनालिसिस करते हैं, उसके बाद वो लोग दिखाते हैं न्यूज़ में कि ये Opinion poll है। अब देखो Exit poll और Opinion poll में समझ में आया आपको डिफरेंस। Exit poll जो होता है, सीधी सी बात है, वो आप वोट करके निकलोगे, उसके बाद आपसे पूछा जाता है कि आपने किसको वोट दिया है और उसके बेसिस पे एनालिसिस होता है, ठीक है।
लेकिन Opinion poll में क्या होता है, वोटिंग से पहले ही आपसे आकर पूछा जाता है कि आप किसको वोट देना चाहते हो, आप किस पार्टी को सपोर्ट करते हो, ठीक है, उस बेसिस पे Opinion poll बनाया जाता है। देखो Exit poll और Opinion poll में एक चीज़ कॉमन है कि दोनों ही अनुमान के बेसिस पे दिखाते हैं, ठीक है, न्यूज़ वाले। इसमें कुछ भी सटीक है कि नहीं ये किसी को भी पता नहीं होता है, क्योंकि लोग कई बार झूठ भी बोल देते हैं ना कि हमने इसे वोट दिया, या फिर लोग ये भी झूठ बोल देते हैं कि हाँ हम इस पार्टी को सपोर्ट करते हैं। तो इसमें एक्यूरेसी होना बहुत ही आ, कम हो, मतलब एक्यूरेसी बहुत ही कम होती है इसमें, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि जो Exit poll दिखा रहा है या Opinion poll दिखा रहा है वो एकदम सही ही हो, कई बार ये गलत भी निकल जाती है। इनको लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रोवर्सीज भी है। अब देखो इलेक्शन कमीशन ने कई बार इसको बैन करने की कोशिश की है, हम आगे देखते हैं। देखो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 में एक सेक्शन इंट्रोड्यूस किया गया है, सेक्शन 126 ए, ठीक है। इसमें क्या है कि ये एग्जिट पोल्स पर बैन लगाती है कुछ समय के लिए, यानी कि वो समय कौन सा होगा, जैसे ही पोलिंग स्टार्ट होती है, जैसे ही वोटिंग स्टार्ट होती है, आप सबको पता है कि वोटिंग कई चरणों में होती है, ठीक है। तो जैसे ही वोटिंग का पहला चरण शुरू होगा तब से लेकर वोटिंग के आखिरी चरण के ख़त्म होने तक, यानी कि फर्स्ट फेज़ के शुरू होने के बाद फाइनल फेज़ के ख़त्म होने तक आप Exit poll नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा section 126 A representation of peoples act 1951 में दिया है, ठीक है। ये चीज़ इंट्रोड्यूस की गई है, लेकिन ये सिर्फ एग्जिट पोल्स के लिए इंट्रोड्यूस की गई है, लेकिन ऐसा कोई भी बैन Opinion poll के लिए नहीं किया गया है आरपीए एक्ट में, ठीक है। सिर्फ Exit poll के लिए ये रेस्ट्रिक्शन है, ये रेस्ट्रिक्शन Opinion poll के लिए अभी तक नहीं है। मगर इलेक्शन कमीशन ने कई बार कंसल्टेशंस किया है पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ कि हमको प्री इलेक्शन Opinion polls पर, यानी कि इलेक्शन से पहले जो Opinion poll होता है उस पर हमको रोक लगानी चाहिए। कई सारे पार्टीज़ के साथ में इलेक्शन कमीशन ने ऐसा कंसल्टेशन किया है। देखो सेक्शन 126 ए में जो कहा गया है कि एग्जिट पोल्स कब से कब तक बैन रहेंगे, जैसे ही आपका फर्स्ट फेज शुरू होगा उससे तब से लेकर फाइनल फेज के ख़त्म होने तक ये एग्जिट पोल्स बैन रहेंगे, रेस्ट्रिक्ट रहेंगे, आप नहीं कर सकते। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि इनका मानना है, इलेक्शन कमीशन का ये मानना है कि अगर उस बीच कोई भी Exit poll बाहर आता है, कोई भी डेटा बाहर आता है कि कितने लोग किस पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं, मान लो पहला फेज़ हो गया, ठीक है, इलेक्शन का, अब ये Exit poll बाहर आ रहा है कि पहले फेज़ वालों ने तो इस पार्टी को इतना वोट दिया है, ये लोग इतना वोट दिए हैं, तो इससे क्या होगा कि दूसरा फेज़ जो होने वाला है उस पर इफेक्ट पड़ सकता है। वो कैसे? देखो अगर मुझे पता चल गया कि अरे ये पार्टी को ज़्यादा वोट मिला है, तो हो सकता है कहीं ना कहीं मैं उसी पार्टी की तरफ झुक जाऊं कि अरे इस वोट, इस पार्टी को तो ज़्यादा वोट मिला है तो शायद यही पार्टी जीतेगी, को तो मैं अपना वोट दूसरी पार्टी को देकर क्यों अपना वोट वेस्ट करूं, ठीक है।
तो ये मानसिकता लोगों में कई बार बन जाती है। तो लोग क्या करते हैं कि जिसको वो वोट देने वाले होते हैं उसको ना दे करके वो Exit poll के हिसाब से चलते हैं और किसी और पार्टी को वोट दे के आ जाते हैं जो Exit poll में ज़्यादा चल रही है। तो इसी तरह की कुछ चीज़ें हैं जिसकी वजह से सेक्शन 126 ए में ये चीज़ इंट्रोड्यूस की गई कि फ़र्स्ट फ़ेज़ से लास्ट फ़ेज़ के एंड तक Exit poll नहीं होंगे, ठीक है। अब हम देखते हैं कि Exit poll और Opinion poll का जो डेटा होता है वो एक्यूरेट होता है या नहीं होता है, सही होता है या नहीं होता है, ठीक है। देखो, हम ये कभी भी नहीं कह सकते कि ये हंड्रेड परसेंट Exit poll में जो बताया गया है वो बिल्कुल सही है। हाँ, हंड्रेड परसेंट सही है, यही पार्टी जीतेगी। क्यों? क्योंकि ऐसा माना जाता है कि अगर कोई Exit poll करवा रहा है तो उसमें भी एक बायास्ड सिचुएशन हो सकती है, यानी कि कोई एक पार्टी को न्यूज़ वाले सपोर्ट करते हैं तो उसी पार्टी का दिखा रहे हैं कि हाँ इस पार्टी को लोग ज़्यादा सपोर्ट करें, तो झूठ भी दिखा सकते हैं ना, ऐसा ज़रूरी थोड़ी कि सच ही दिखाएंगे। तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम आ जाती है, ठीक है, अगर बायास्ड हो न्यूज़ चैनल्स तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम आ जाती है। तो कोई भी एक्यूरेसी नहीं होती है Exit poll या Opinion poll के डेटा में, ठीक है। पॉलिटिकल पार्टीज़ क्या कहते हैं कि ओपिनियन और एग्जिट पोल्स को स्पॉन्सर भी किया जा किया गया हो सकता है। जैसे कि मैं किसी पार्टी से नेता बनने वाली हूँ, ठीक है, तो मेरे मैं मैं चुनाव की कैंडिडेट हूँ, मैं चुनाव में खड़ी हूँ, तो Exit poll में हो सकता है कि मैं किसी ऑर्गेनाइजेशन को जो ये Exit poll कंडक्ट करवा रही है उसको पैसे दे दूँ, ठीक है, उसको पैसे दे के मैं कहूँ कि आप ऐसा Exit poll बनाना जिसमें मेरा ही मेरा नाम हो कि मैं जीत रहा हूँ, ताकि लोग मेरी तरफ झुके, ठीक है ना। तो ये पॉलिटिकल पार्टीज़ का कहना होता है कि कुछ एक लोग ऐसे होते हैं, कुछ एक हमारे अपोजिशन वाले हो सकते हैं जो लोग इस Exit poll और Opinion poll को स्पॉन्सर कर रहे हो, पैसे दे रहे हो, जिसकी वजह से वोटर्स का जो चॉइस है उस पर इफ़ेक्ट पड़ता है। जैसा मैंने आपको पहले भी बताया कि मैं किसी एक पार्टी को वोट देना चाहती हूँ, लेकिन मैंने देख लिया कि Exit poll या Opinion poll में ये पार्टी को ज़्यादा वोट मिल रहे हैं, तो मैं भी अपना मन बना ली कि भाई मैं अपना वोट वेस्ट क्यों करूँ, मैं तो उसी को दूँ जो जो जीत रही है, ठीक है। तो यही पॉलिटिकल पार्टीज़ का कहना हो सकता है कि हो सकता है इन पोल्स में हमारा कोई अपोजिशन वाला हो, वो पैसे दे करके अपना बना ले कि अपना अपना ही अपना दिखाना चाहे कि Exit poll में मुझे ज़्यादा वोट मिले हैं। तो इसमें बिल्कुल भी एक्यूरेसी नहीं होती है, ये फेक भी निकलते हैं कई बार। देखो 2004 में जो चुनाव हुआ था उसमें Exit poll जो दिखाया गया था उसके हिसाब से एनडीए की सरकार वापस पावर में आने वाली है, ठीक है, ऐसा दिखाया गया था। लेकिन पावर में आया कौन? यूपीए आई, ठीक है। तो Exit poll ये साफ पे साफ तौर पर देखा गया कि Exit poll बिल्कुल भी सही कभी-कभी नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि सीधी सी बात है ये अनुमान पे बेस्ड होता है, ये कोई सटीक डेटा नहीं होता है आपके पास।
देखो 2004 में फिर से इलेक्शन कमीशन ने एक स्टेप लिया था इसको बैन करने का, Exit poll और Opinion poll को। इलेक्शन कमीशन ने क्या किया था, वो गई थी कानून मंत्रालय के पास, ठीक है, जिसको लॉ मिनिस्ट्री कहते हैं। वहाँ पर जाकर इलेक्शन कमीशन ने ये कहा था कि हमको इसमें कुछ बदलाव करने की ज़रूरत है, एग्ज़िट और Opinion poll को हमें बैन करना चाहिए। क्यों कहा था इन्होंने ऐसा? क्योंकि इनका मानना है कि इससे लोग क्या होते हैं, अफेक्ट होते हैं, ठीक है, इससे लोग प्रभावित हो जाते हैं और वो लोग क्या करते हैं कि जो हवा चल रही होती है, जिस पार्टी के फेवर में लोग अपना मेजोरिटी वोट दे रहे हैं Exit poll और Opinion poll में, यही तो दिखाया जाता है ना कि कौन सी पार्टी को कितने वोट मिले हैं, अपने अनुमान से दिखाते हैं वो लोग। तो दूसरे लोग देखते हैं जिनकी वोटिंग होने वाली है, जो लोग अभी वोट देने वाले हैं वो लोग देखते हैं और उसी एग्जिट और Opinion poll के हिसाब से देख करके वो लोग क्या करते हैं, जाकर अपना वोट उस पार्टी को दे देते हैं जिसके फेवर में न्यूज़ वाले दिखा रहे हैं कि हाँ भाई इसको ज़्यादा वोट मिले हैं। तो इलेक्शन कमीशन ने यही कहा था 2004 में लॉ मिनिस्ट्री में जा कर के कि हमें इसको बैन कर देना चाहिए क्योंकि इसकी वजह से लोगों की मानसिकता चेंज हो जाती है, ठीक है। तो 2004 में ऐसा इलेक्शन कमीशन ने किया। उसके बाद इसी के बारे में 2010 में फरवरी के महीने में आ, ये चीज़ को स्वीकार किया गया लॉ मिनिस्ट्री के द्वारा और जो बैन था उसको लाया गया, लेकिन रेस्ट्रिक्शन के रूप में लाया गया और इम्पोज किया गया सिर्फ किस पर, लागू किया गया सिर्फ किस पर, मैंने आपको पहले भी बताया, एग्जिट पोल्स पर, ठीक है। एग्जिट पोल्स को एक कुछ समय अवधि के लिए बंद किया गया, जैसे कि फर्स्ट फेज़ से लेकर फाइनल फेज़ के एंड तक, ठीक है। तो सिर्फ Exit poll पर ही बैन लगा, Opinion poll पर तो बैन भी नहीं लगा, और Exit poll पर लगा भी तो वो कुछ ही समय के लिए लगा, ठीक है। लेकिन इससे ये चीज़ हो गई कि इलेक्शन कमीशन ने सीधे सीधे एडवाइस दिया है इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया को। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया यानी कि जो हमारे न्यूज़ जो टीवी पे दिखाए जाते हैं, प्रिंट मीडिया यानी कि न्यूज़पेपर, ठीक है। तो इनको सीधा सीधा एडवाइस दिया इलेक्शन कमीशन ने कि आप किसी भी तरीके से कोई भी Exit poll से रिलेटेड या Opinion poll से रिलेटेड आर्टिकल पब्लिश नहीं करेंगे, नहीं दिखाएंगे लोगों को न्यूज़ पे भी, और ना ही आप पेपर में पब्लिश कर सकते हैं जब जो टाइम पीरियड हम बैन करेंगे उस टाइम पीरियड के बीच में, मतलब जितना समय हम तय करेंगे उस समय के बीच में आप ये चीज़ पब्लिश नहीं करेंगे, ना आप न्यूज़ में दिखाएंगे ना आप पब्लिश करेंगे, ठीक है। तो ये है Exit poll और Opinion poll, इनका डिफरेंस हमने देखा, इनकी एक्यूरेसी देखी हमने, सब कुछ देखा, ठीक है। तो आज का लेक्चर इतना ही, ठीक है। अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन या डाउट हो तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.